हेलो स्टूडेंट्स, गवर्नमेंट की तरफ से एक बहुत अच्छी News आ रही है आप सभी के लिए। चाहे आप किसी NIOS का एग्ज़ाम देने वाले हैं या JEE NEET की प्रिपरेशन आप कर रहे हैं या किसी और एग्ज़ाम के कैंसिलेशन या पोस्टपोनमेंट की आप वेट कर रहे हैं, तो आपके लिए सुबह सुबह मैं आज एक गुड News लेकर आया हूँ। जो रात को ही News आई है मैं आपको बताने वाला हूँ। गवर्नमेंट ने अनलॉक टू की प्रक्रिया शुरू कर दी है और उसके लिए कुछ गाइडलाइंस जारी की हैं। अनलॉक टू में क्या चीज़ें ओपन होंगी, क्या क्लोज रहेंगी। तो सबसे बड़ी News जो आपके लिए है, गवर्नमेंट ने ये साफ-साफ कहा है कि 31 July तक, 31 जुलाई तक कोई भी स्कूल नहीं खुलेगा, कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन 31 July तक नहीं खुलने वाला है। तो सिंपल सी बात है, जब 31 July तक कोई एजुकेशनल ये स्कूल नहीं खुलेगा तो फिर वहाँ पर एग्ज़ाम कैसे कंडक्ट करवाए जाएंगे? It is not possible. इसके अलावा स्टेट्स ने पहले ही, कुछ स्टेट्स ने ये घोषणा कर दिया कि हम 31 July के बाद ही स्कूल्स खोलने पे विचार करेंगे। ठीक है, इसमें सबसे पहला जो आपका है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि all government and private schools in Madhya Pradesh will remain close till 31 July. ठीक है, इसके अलावा मंडे को ये अनाउंस किया उन्होंने, जो ट्विटर पे उनके जो चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के, उन्होंने ट्विटर पे ये घोषणा की है कि 31 July तक सारे स्कूल्स बंद रहेंगे और जो स्टूडेंट्स अपने एग्जाम नहीं दे पाए हैं उनके एग्जाम उसके बाद ही लिए जाएंगे, स्कूल्स ओपन, ओपन होने के बाद। दिल्ली गवर्नमेंट ऑलरेडी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अनाउंस कर चुकी है। वहाँ के जो डेप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, एजुकेशन मिनिस्टर हैं मनीष सिसोदिया, उन्होंने ऑलरेडी कहा है कि दिल्ली में जो स्कूल हैं वो 31 July तक बंद रहने वाले हैं और वहाँ पे तो बहुत सारे स्कूल को क्वारंटीन सेंटर भी बनाया गया था, ठीक है, due to Covid nineteen situation. ठीक है, schools in Delhi were close in mid March और मार्च से ही बंद थे वहाँ के school. Reopening of school is not merely a technical work. Manish Sisodia ने यह भी कहा है कि स्कूल खोलना केवल टेक्निकल वर्क नहीं है, rather it is a creative work that would give schools a new and bigger role. अब स्कूल्स का रोल जो है वो चेंज होने वाला है, डेफिनेट सी बात है। He made the announcement after reviewing the situation in Delhi and after meeting officials of the Directorate of Education on how to reopen schools. उन्होंने सारी बातें ये मीटिंग करने के बाद कहीं ऑफिशियल से। वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने भी क्या कहा है कि 31 July के बाद ही School Opening की डेट का अनाउंसमेंट किया जाएगा। तो ये आपके लिए बहुत अच्छी News इन तीन स्टेट से और सेंट्रल से। सेंटर ने तो साफ-साफ कह दिया है कि अनलॉक टू में 31 July से पहले कोई स्कूल नहीं खोला जाएगा, उसके बाद कंसीडर किया जाएगा सिचुएशन। ठीक है, तो अब आपको समझना क्या है कि जब 31 July तक कोई स्कूल नहीं ओपन हो रहा है। अच्छा, एक बात और इंपॉर्टेंट बता दूं मैं आपको कि इस चीज़ को लेकर के, अनलॉक 2.0 को लेकर के आज हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं 4 बजे शाम को, इवनिंग में 4 बजे एक, अ, अपनी तरफ से राष्ट्र के नाम संबोधन करेंगे। ठीक है, जिसमें वो बताएंगे कि क्या-क्या आगे चेंजमेंट होने वाले हैं। तो आपको वो ज़रूर सुनना है, कोई भी latest update होगी मैं आपको ज़रूर दूंगा। तो अब कुल बात मिलाकर बात ये निकल के आ रही है कि 31 July तक ना तो कोई स्कूल खुलेगा, और जब स्कूल ही नहीं खुलेगा तो एग्ज़ाम कैसे कंडक्ट हो पाएगा कोई सा भी, चाहे वो किसी भी चीज़ का, कोई स्टेट बोर्ड का एग्ज़ाम हो, चाहे कोई आपका आ, किसी और तरह का एग्ज़ाम हो। मुझे नहीं लगता कि 31 जुलाई तक कोई भी एग्ज़ाम कंडक्ट हो पाएगा। रही बात जेई और नीट की, तो उसके लिए थर्ड जुलाई को एनटीए की नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है जो, उसकी मीटिंग होनी है। उसमें डिसाइड किया जाएगा कि उसको पोस्टपोन करना है, कितना पोस्टपोन करना है। कैंसिल होने के चांस बिल्कुल भी नहीं है जेई और नीट के, ठीक है। तो मेरी तरफ से यही इन्फॉर्मेशन थी। एक Moderation Policy को लेकर के मैंने बहुत अच्छा एक वीडियो बनाया है, आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दे रहा हूँ मैं, मेरे लास्ट वीडियो में जा करके आप उसको देख भी सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching Creative Economics.